नमस्कार, सत्य हिंदी डॉट कॉम में आपका स्वागत है। एक नजर अब तक की सुर्खियों पर। अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट ने छब्बीसवें दिन की सुनवाई में उम्मीद जताई है कि यह सुनवाई अठारह अक्टूबर तक पूरी हो जाएगी। इसके साथ ही कोर्ट ने कहा कि हर रोज की सुनवाई के साथ ही मध्यस्थता की कोशिश भी जारी रह सकती है। कोर्ट ने कहा कि याचिकाकर्ता इसके लिए स्वतंत्र हैं कि वे सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त मध्यस्थता पैनल के माध्यम से बातचीत का रास्ता निकालें। प्रियंका गांधी ने आर्थिक मंदी को लेकर मोदी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि चकाचौंध दिखाकर रोज फाइव ट्रिलियन फाइव ट्रिलियन बोलने या मीडिया की हेडलाइन मैनेज करने से आर्थिक सुधार नहीं होता है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि विदेशों में प्रायोजित इवेंट करने से निवेशक नहीं आते, निवेशकों का भरोसा डगमगा चुका है, आर्थिक निवेश की जमीन दरक गई है। बी एस पी प्रमुख मायावती ने कांग्रेस पार्टी पर सांप्रदायिक ताकतों को बढ़ावा देने का आरोप लगाया है। मायावती ने कहा कि कांग्रेस पार्टी की दोगली नीति की वजह से ही देश में सांप्रदायिक ताकतें मजबूत हो रही हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी सांप्रदायिक ताकतों को कमजोर करने के बजाय इसके विरुद्ध आवाज उठाने वाली ताकतों को ही ज्यादातर कमजोर करने में लगी है। पंजाब में आम आदमी पार्टी के विधायक अमन अरोड़ा ने पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह से देसी और विदेशी गायों के बीच एक अंतर स्पष्ट करने को कहा है। उन्होंने कहा कि सरकार को देसी गायों की सुरक्षा करनी चाहिए और अमेरिकी नस्ल की विदेशी गायों को काटना चाहिए। बिहार के उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में मंदी को लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा कि पितृपक्ष की वजह से इस महीने में कम गाड़ियों की बिक्री होती है। उन्होंने भरोसा जताया कि पितृपक्ष के बाद राज्य में ऑटोमोबाइल सेक्टर में सुधार होगा। अमेरिकी कांग्रेस के दोनों सदनों के चवालीस सांसदों ने डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन से भारत के लिए लाभदायक विकासशील देश का दर्जा बहाल करने को कहा है। अमेरिका ने जून महीने में जी एस पी के तहत लाभदायक विकासशील देश का रूप खत्म कर दिया था। जी एस पी अमेरिका का सबसे पुराना तथा सबसे बड़ा व्यापार प्राथमिकता कार्यक्रम है, जिसके तहत विकासशील देशों के सामानों पर अमेरिका बहुत कम आयात शुल्क लगाता है। इजरायल में पिछले पांच महीनों में दूसरी बार चुनाव हुआ है। मंगलवार को इजरायल में नागरिकों ने मतदान किया, जिसके बाद इजरायली टी वी चैनलों के एग्जिट पोल में नेतन्याहू की चमक फीकी पड़ती नजर आ रही है। एग्जिट पोल में नेतन्याहू की पार्टी लिकुड को इकतीस से तैंतीस सीटें मिलती हुई दिख रही हैं, तो वहीं उनके प्रतिद्वंदी ब्लू एंड व्हाइट पार्टी को बत्तीस से चौंतीस सीटें मिलती हुई नजर आ रही हैं।
भारत की स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी, दुनिया में आठवीं रैंकिंग की खिलाड़ी साइना नेहवाल चीन ओपन के पहले ही राउंड से बाहर हो गई हैं। बुधवार को हुए मुकाबले में थाईलैंड की बुसानन ने उन्हें दस इक्कीस, सत्रह इक्कीस से मात दी। भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने ओलंपिक का टिकट पक्का कर लिया है। उन्होंने विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप में तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में सैरा हिल्टरब्रैंडन को आठ दो से हराकर ब्रॉन्ज मेडल प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई भी कर लिया। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मैच आज मोहाली में खेला जाएगा। तीन मैचों की सीरीज में पहला मैच धर्मशाला में एक भी गेंद फेंके बिना रद्द हो गया था। इसके साथ ही इस मैच में ओपनर बल्लेबाज शिखर धवन पर नजर होगी, जो वेस्टइंडीज में कुछ खास नहीं कर पाए थे। अब तक की खबरों में बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ।